तो वेलकम बैक गाइस, कैसे हैं आप सब? होप सो बहुत अच्छे होंगे। मैं हूं आपका होस्ट प्रतीक। तो आज हम लोग बात करेंगे एक नए प्रोग्राम की। इसके अंदर है क्या, आपको रिवर्स ऑफ स्ट्रिंग प्रिंट करानी है। आपको क्या करानी है? Reverse of string. हम लोग बात करेंगे कैसे भी किसी स्ट्रिंग का रिवर्स होता है। जैसे लिखा हुआ है मॉडल आंसर, फॉर एग्जांपल आपकी स्ट्रिंग क्या दी हुई है, मॉडल आंसर। तो आउटपुट क्या आना चाहिए, S R E W S N A space L E D O M. मतलब सिंपल सा है कि आपका ऐसी स्ट्रिंग है उसको ऐसे प्रिंट कराना है। तो अब ये क्वेश्चन होगा कैसे? अगर अब कोई भी जब आप प्रोग्राम कर रहे होते हैं ना, तो सबसे बेसिक जो चीज़ आती है वो आपको ये आती है कि आप जब खुद से अपना दिमाग लगा के कर रहे थे तब कैसे किए थे, वही सेम चीज़ आपको क्या करना है, कंप्यूटर से वही सेम दिमाग लगवाना है। ठीक है, जो आपने जो ह्यूमन माइंड ने काम किया उसी तरीके से कंप्यूटर से आपको करवाना है। तो आपने क्या किया, यहाँ पे सबसे पीछे वाला कैरेक्टर सबसे पहले उठाया, उसके बाद एक एक कम करते गए, एक एक कम कर करके यहाँ पे लाते गए इस तरीके से। तो यही कुछ कंसेप्ट इसके अंदर भी लगाना चाहिए। क्या लगाना चाहिए? सबसे पहला काम तो उसकी हमें क्या पता होनी चाहिए, लेंथ पता होनी चाहिए। लेंथ पता चल जाएगी तो लेंथ माइनस वन से वाले कैरेक्टर को सबसे पहले निकाल लेंगे और कहाँ तक लूप चलाएंगे, जीरो तक। सिंपल सा है, रिवर्स करना है आपको क्या कर देना है, इसके अंदर ज्यादा कुछ है ही नहीं उतना झंझट। आपको क्या करना है, लेंथ माइनस वन से जीरो तक का एक लूप चला के एक एक कैरेक्टर को निकाल के प्रिंट कराते रहें, प्रिंट हो जाएगा। कोई दिक्कत है यहाँ पे? चलिए प्रोग्राम की तरफ बढ़ते हैं। तो कैसे होगा, इंपोर्ट लिखेंगे Java dot util asterisk class X Y Z. अगर ये प्रोग्राम समझ में आ जाएगा तो एक बहुत इंपॉर्टेंट प्रोग्राम आके आता है पैलिंड्रोम का, वो आपको समझना फिर रहेगा। ठीक है, तो ये सबसे बेसिक है, पैलिंड्रोम में थोड़ा सा डिफरेंट हो जाता है बट कंसेप्ट ऑलमोस्ट यही लगता है। ब्रैकेट को ओपन करेंगे, scanner S C is equal to new scanner system dot in कर देंगे। ठीक है, उसके बाद फिर क्या करेंगे, स्ट्रिंग एक एस ले लेंगे। एस लेते ही अगला काम क्या, system dot out dot print L N enter a string. User से अब स्ट्रिंग एक्सेप्ट कराएंगे, S C dot next line. अब अगला काम क्या होगा, लेंथ निकालें, I N T एक एल नाम का वेरिएबल ले लें, एल ले लेंगे, आई ले लेंगे for what, loop. L is equal to what, S dot length. ये क्या करेगा, स्ट्रिंग की लेंथ निकाल देगा। फिर अगला काम क्या है, लूप चलाना स्टार्ट करेंगे, for I is equal to zero, sorry अब यहाँ पे लूप कहाँ से चलाना है, ध्यान से देखिए, लेंथ माइनस वन से लेके लेंथ माइनस यहाँ पे लेंथ माइनस वन से लेके जीरो तक, तो क्या हो जाएगा, i is equal to L minus one, ठीक है। सिंपल से इसको लूप को कहाँ चला रहे हैं, लेंथ माइनस वन से। I is greater than equal to zero और आई की वैल्यू क्या करा देंगे, माइनस माइनस। ब्रैकेट को ओपन करेंगे, यहाँ पे एक कैर सी नाम का वेरिएबल ले लेंगे for character extraction. C is equal to what, S dot caret I. यहाँ पे क्या हो जाएगा, कैरेक्टर एक्सट्रैक्ट होते रहेंगे। यहाँ पे क्या होगा, कैरेक्टर हमारा एक्सट्रैक्ट होगा। अब इसी को क्या करते हैं, एसओपी, दैट मीन्स अलग अलग लाइन में नहीं कराना है, सेम लाइन में कराएंगे तभी तो आपका होगा अच्छे से। एक सेकंड, फाइन। ओ यहाँ पे प्रिंट, ये पेंसिल शायद कुछ दिक्कत दे रही है, जस्ट गिव मी अ मोमेंट। हाँ अभी अभी ठीक है, हाँ चलिए। तो अब अगला काम क्या होगा, सिस्टम डॉट आउट डॉट, इसको प्रिंट ही तो करा देना है, प्रिंट सी। अब इस तरीके से क्या होता रहेगा, सबसे पहले लेंथ माइनस वन वाला कैरेक्टर, फिर एक उससे कम वाला कैरेक्टर, फिर एक उससे कम वाला। जैसे हम एग्जांपल लेते हैं एप्पल हमने लिखा, तो एप्पल की लेंथ क्या आएगी, one two three four five, five आई, तो five minus one four. Caret क्या बोला, कैरेट फोर, दैट मीन सबसे पहले ई प्रिंट करा दे, फिर ऊपर जाएगा वैल्यू क्या हो जाएगी, यहाँ पे माइनस माइनस कंडीशन ट्रू आ जाएगी, फिर क्या प्रिंट हो जाएगा, एल हो जाएगा, फिर क्या हो जाएगा, फिर ऊपर जाएगा कंडीशन क्या हो जाएगी, माइनस माइनस कंडीशन ट्रू। अब पी प्रिंट करा, पी प्रिंट करा दे, फिर ऊपर जाएगा, फिर अगला पी प्रिंट करा दे, फिर ऊपर जाएगा ए पे जब जीरो तो कंडीशन बड़ी वाली नहीं लेकिन बराबर वाली ए प्रिंट करा, फिर ऊपर जाएगा माइनस वन हो जाएगा, कंडीशन फॉल्स होएगी, रुक जाएगा। तो देखो ना, एप्पल अगर हमने इनपुट दिया होता तो उसका ऑपोजिट आ गया पूरा। अब और कुछ करना नहीं, पहला एक ब्रैकेट बंद, दूसरा ब्रैकेट बंद। होपफुली यहाँ तक एकदम अच्छे समझ में आ गया कि भाई रिवर्स कैसे कराते हैं। अब बात करेंगे पैलिंड्रोम कैसे कराएंगे, ठीक है। इसके लिए अगला प्रोग्राम देखेंगे। ये प्रोग्राम अगर नहीं समझ आया तो ड्राई रन करा के आप अच्छे समझने की कोशिश करिए। बाकी जो भी डाउट्स हो नीचे कमेंट करके बताइए। Thank you.